फ्रांस के जाने माने भविष्यवक्ता नास्त्रेदमस की अधिकतर भविष्यवाणी सच साबित होती है। नास्त्रेदमस पूरी दुनिया को लेकर कई भविष्यवाणियां कर चुके हैं, जिनके बारे में बेहद डरावनी है। पंद्रह में अपनी मौत से पहले उन्होंने 6338 भविष्यवाणियां की थीं, जिसमें इंदिरा गांधी की मौत, वर्ल्ड वार आदि शामिल। नास्त्रेदमस ने अपनी भविष्यवाणी की पुस्तक सेंचुरी में भारत, हिंदू धर्म और महान राजनेता के उत्थान की बात कही है। चलिए आइए जानते हैं हिंदू धर्म से जुड़ी पांच सटीक भविष्यवाणियां। नास्त्रेदमस ने अपनी भविष्यवाणी की पुस्तक सेंचुरी में लिखा है कि सागरों के नाम वाला धर्म चांद पर निर्भर रहने वालों के मुकाबले तेजी से पनपेगा और उसे भयभीत कर देंगे। ए तथा ए से घायल दो लोग, एक्स माइनस नाइन्टी सिक्स। अब इसकी हम व्याख्या करें तो चांद पर आधारित धर्म एक ही है और वो है इस्लाम। और दुनिया में जितने भी सागर हैं उनमें से सिर्फ हिंद महासागर के नाम पर एक ही धर्म है जिसे हिंदू धर्म कहते हैं। आगे के वाक्य की व्याख्या करना कठिन है, लेकिन नास्त्रेदमस ने अपनी और भी भविष्यवाणियों में हिंदू धर्म के उत्थान की बात कही है। दूसरी भविष्यवाणी है कि लाल के खिलाफ एकजुट होंगे लोग, लेकिन साजिश और धोखे को नाकाम कर दिया जाएगा। धर्म बांटेगा लोगों को, काले और सफ़ेद तथा दोनों के बीच लाल और पीले अपने अपने अधिकारों के लिए भिड़ेंगे। रक्तपात, बीमारियां, अकाल, सूखा, युद्ध और भूख से मानवता बेहाल होगी। अब इसकी व्याख्या करें तो दुनिया में पिछले सैकड़ों वर्षों से धर्म युद्ध चल रहा है। धर्म के नाम पर लोग एक दूसरे को खत्म करने में लगे हैं। दरअसल धर्म अब धर्म नहीं बल्कि अब सांप्रदायिक, आपराधिक और आतंकवादी संगठन बन गए हैं। ऐसे में सवाल कई उठते हैं और जवाब कहीं से भी नहीं मिलते हैं। लेकिन हम यदि संगठित धर्म की ही बात करें तो किस धर्म के संबंध में कही है ये बात। तीसरी भविष्यवाणी है, तीन ओर से घिरे समुद्र क्षेत्र में वह जन्म लेगा जो बृहस्पतिवार को अपना अवकाश दिवस घोषित करेगा। उसकी प्रशंसा और प्रसिद्धि, सत्ता और शक्ति बढ़ती जाएगी और भूमि व समुद्र में उस जैसा शक्तिशाली कोई नहीं होगा। अब इस भविष्यवाणी की व्याख्या करें तो तीन ओर समुद्र से तो भारत ही घिरा हुआ है। भारत में गुरुवार एक ऐसा वार है जिसे सभी धर्म के लोग समान रूप से मनाते हैं। भारत में पहले भी shriram, shrikrishna, श्री बुद्ध, महावीर, चाणक्य आदि महापुरुषों का जन्म हो चुका, तत्कालीन समाज को काफी प्रभावित किया है। हालांकि अभी इस भविष्यवाणी के पूर्ण होने का इंतजार है। कौन करेगा गुरुवार को अपना अवकाश दिवस घोषित। चौथी भविष्यवाणी है, सांप्रदायिकता और शत्रुता के एक लंबे दौर के बाद सभी धर्म एक जातियां एक ही विचारधारा को मानने लगेंगी। अब इस भविष्यवाणी की व्याख्या करें तो अब जहां तक एक ही विचारधारा को मानने की बात है तो ओशो, रजनीश जैसे कई संतों को भारत, अरब, चीन सहित समूचे पश्चिम में ध्यान से पढ़ा जाता है और उनके विचारों से विश्व में नए तरह की धार्मिक क्रांति लाने की विचार की जाती है। दुनिया धीरे धीरे हिंदू धर्म के सत्य से प्रभावित होकर एक नए तरह के समूह में बदलती जा रही है।
पांचवी भविष्यवाणी ऐसी की है जिसे सुनकर सबके होश उड़ जाएंगे। दक्षिणी भारत से एक नेता ऐसा उभर कर आएगा जो पूरे विश्व को एक करके रख देगा। उसके दौरान में रूस साम्यवाद का दामन छोड़ हिंदू धर्म स्वीकार करेगा। मतलब यह कि रूस हिंदू धर्म से प्रभावित होगा और भारत के साथ मिलकर अरब देशों में हिंदू धर्म को बढ़ावा देगा और आगे चल के रूस भी हिंदू धर्म स्वीकार कर लेगा, जो कि उसका पूर्ववर्ती धर्म है।